नमस्कार, आप देख रहे हैं Health Tips यूट्यूब चैनल और इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दालचीनी के क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो देखिए, दालचीनी है वो बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे स्वास्थ्य के लिए। हम दालचीनी का उपयोग कैसे कर सकते हैं? वैसे दालचीनी एक मसाला है जो हर भारतीय रसोई में आसानी से मिल जाता है। दालचीनी वास्तव में एक मसाला ही नहीं है, बल्कि ये एक औषधि है जिसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट के गुण पाए जाते हैं। इसके अलावा ये आपको डायबिटीज़ जैसी समस्याओं से, कैंसर जैसी जानलेवा बीमारियों से सुरक्षित रखता है। तो इस वीडियो में हम दालचीनी के फ़ायदों के बारे में चर्चा करेंगे। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सपोर्ट करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक भी करें। देखिए, दालचीनी जो है वो वज़न को कम करने के लिए बहुत ही अच्छा एक औषधि है। आजकल बढ़ता वज़न, मोटापा लगभग हर दूसरे तीसरे व्यक्ति के लिए चिंता का विषय बन गया है। खान पान पर हम ध्यान नहीं दे पाते, सही तरीके से हम शारीरिक श्रम या व्यायाम नहीं कर पाते हैं समय से, इसकी वजह से हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। ऐसे में अगर आप दालचीनी का सेवन करेंगे तो आपको कुछ हद तक समस्या कम हो सकती है। दालचीनी में मौजूद पॉलीफेनोल्स एक प्रकार का एंटीऑक्सीडेंट होता है जो इंसुलिन की संवेदनशीलता को बेहतर करता है। इंसुलिन खून में ग्लूकोज के स्तर को नियंत्रित करता है, लेकिन जब आपका शरीर सही मात्रा में इंसुलिन नहीं बना पाएगा तो ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाएगा और इससे आपका मोटापा, डायबिटीज़ जैसी समस्याओं का खतरा आपके ऊपर मंडराने लगेगा। तो आपको ये ज़रूर यूज़ करना चाहिए। इसके अलावा अर्थराइटिस में भी दालचीनी का उपयोग बहुत ही फ़ायदा करता है। बढ़ती उम्र के साथ साथ हमारी हड्डियाँ कमज़ोर होने लगती हैं, कई लोगों को गठिया जैसी बीमारियाँ घेर लेती हैं। ऐसे में दालचीनी एक औषधि के रूप में कार्य करती है। दालचीनी में आयरन, कैल्शियम और मैंगनीज जैसे पोषक तत्व मजबूत मौजूद होते हैं जो गठिया की बीमारी में राहत देते हैं। एक शोध के मुताबिक अर्थराइटिस में होने वाले दर्द और सूजन को बहुत हद तक दालचीनी कम कर सकती है। इसके लिए आपको इस्तेमाल कैसे करना है दालचीनी को? दालचीनी के तेल की तीन से चार पाँच बूंदें ले लें, नारियल या सरसों के तेल में मिलाकर गुनगुना इनको गर्म कर लें। अब इस तेल से हड्डियों की मालिश करें। ऐसा करने से आपको दर्द में बहुत राहत मिलेगी। अगर हम बात करें तो डायबिटीज़ के लिए भी दालचीनी का बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। आजकल की ख़राब जीवन शैली और खान पान की वजह से बहुत सारे लोग मधुमेह के शिकार हो रहे हैं। अगर समय रहते इन पर ध्यान नहीं दिया गया तो आगे चलकर भारी नुकसान हो सकता है। वक्त के साथ साथ डायबिटीज़ अन्य कई बीमारियों को जन्म देने लगती है। ऐसे में मधुमेह के मरीज़ अगर दालचीनी को अपने आहार में शामिल करते हैं तो मधुमेह पर काफ़ी हद तक नियंत्रण लगाया जा सकता है।
इसके अलावा आपको दिमाग के लिए, यानी आपका जो मस्तिष्क है उसके लिए भी दालचीनी का उपयोग करना चाहिए। दालचीनी मस्तिष्क के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसकी सुगंध मस्तिष्क की गतिविधि को बढ़ाती है। मस्तिष्क के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है। इसमें न सिर्फ मस्तिष्क को तेज़ करने की क्षमता होती है, बल्कि हमारी तनाव और चिंताओं को दूर करने की जो इसमें होती है, ताकत होती है इसमें। जिन लोगों ने दालचीनी के तेल को सूंघा हो उनकी स्मरण शक्ति बढ़ने लगती है। इसके अलावा दालचीनी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण मनुष्य के अल्जाइमर और पार्किंसन जैसे जो रोग हैं, पार्किंसन का अगर आपको रोग है, मस्तिष्क से जुड़ा हुआ एक ये विकार है, तो उसमें आपको बहुत मदद करता है। अल्जाइमर में आपकी याददाश्त कमज़ोर हो जाती है, वहीं पार्किंसन जो रोग है उसमें शरीर के अंगों में कंपन शुरू हो जाता है। तो इसके लिए आपको दालचीनी का उपयोग ज़रूर करना चाहिए। आपको करना क्या है, आधा या एक कप पानी लीजिए, दालचीनी की एक छोटी सी छड़ी ले लीजिए और एक चम्मच शहद ले लीजिए। अब आप पानी को उबालें। अब बर्तन में दालचीनी डालकर उसमें गर्म पानी को डालें और पानी में करीब 10 मिनट तक दालचीनी को भीगने दें ताकि इसके सारे गुण पानी में आ जाएं। फिर पानी को छानकर उसमें शहद मिलाकर आप पिएं तो बहुत फ़ायदा करेगा। इसके अलावा आपको सर्दी खांसी की अगर समस्या है तो आप दालचीनी का उपयोग कर सकते हैं। दालचीनी में एंटी माइक्रोबायल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं। ये गुण सर्दी खांसी से बचाव करते हैं। इसके अलावा आपको अगर रक्त परिसंचरण अपने शरीर का सही करना है तो दालचीनी का उपयोग ज़रूर करना चाहिए। दालचीनी में ऐसे यौगिक मौजूद होते हैं जो खून को पतला करके रक्त परिसंचरण को बढ़ाते हैं। दालचीनी में मौजूद ये गुण धमनियों से जुड़ी बीमारी और दिल के दौरों से हमें बचाते हैं। बेहतर रक्त परिसंचरण का मतलब कम दर्द और अधिक ऑक्सीजन है। कोलेस्ट्रॉल और दिल की बीमारी अगर आपको है तो आपको दालचीनी का उपयोग करना चाहिए। दालचीनी आपके हानिकारक कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल के स्तर को स्थिर करता है। इससे दिल के दौरे पड़ने का खतरा कम हो सकता है। खासकर टाइप टू मधुमेह वाले मरीजों में बहुत ज़्यादा कारगर ये साबित हो सकता है। इसके लिए आप दालचीनी की चाय पी सकते हैं, सब्जियों में दालचीनी का उपयोग कर सकते हैं। इससे न सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ेगा बल्कि आपके स्वास्थ्य के लिए भी ये सही है। इसके अलावा पाचन क्रिया के लिए भी दालचीनी बहुत ही उपयोगी है। दालचीनी आपकी पाचन क्रिया को बेहतर बनाती है। इसमें एंटी माइक्रोबियल गुण होता है जो पाचन तंत्र में संक्रमण का कारण बनने वाले बैक्टीरिया से लड़ता है और कैंडिडा नामक बीमारी से बचाव करता है। इसके अलावा अगर आपको ब्लड प्रेशर की समस्या है तो आप दालचीनी का उपयोग कर सकते हैं। दालचीनी का उपयोग करने से आपकी ये जो समस्या है हाई ब्लड प्रेशर की, वो काफ़ी हद तक दूर की जा सकती है। इसके अलावा इनफर्टिलिटी में भी दालचीनी का उपयोग आप कर सकते हैं। मोटापे से ग्रस्त लोगों को जो है ये बहुत फ़ायदा करता है। इसके अलावा मासिक धर्म की समस्या में आप दालचीनी का उपयोग करिए।
इसके बाद अगर हम बात करें तो दालचीनी के बहुत सारे और भी फ़ायदे हैं। दालचीनी कैंसर की कोशिकाओं के विकास को कम करती है और उन्हें फैलने से रोकती है। चूहों पर एक बेहतरीन शोध किया गया जिसमें पाया गया कि पेट में एंजाइम को सक्रिय करता है जो इंद्रियों को डिटॉक्सीफाई करके कोलन कैंसर, एक प्रकार का पेट का ये कैंसर होता है, उसको फैलने से ये दालचीनी रोकता है। दालचीनी में एंटी कैंसर गुण मौजूद होते हैं जो कई प्रकार के कैंसर को हमारे शरीर से बाहर करते हैं। साथ ही दालचीनी में मौजूद पॉलीफेनॉल्स और मेलेनोमा कैंसर के खिलाफ ये सुरक्षा प्रदान करता है। अगर आपको दस्त की समस्या है तो आप दालचीनी का उपयोग कर सकते हैं। गर्भावस्था में भी आप दालचीनी का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। लंबी उम्र अगर आप चाहते हैं तो दालचीनी आपकी आयु पर भी सकारात्मक प्रभाव डालता है। लगातार दालचीनी पाउडर का सेवन करने से आपके स्वास्थ्य संबंधी जो समस्याएं हैं उनसे आप बच सकते हैं। इसके अलावा दालचीनी कब्ज और गैस से राहत देता है। रात को सोने से पहले दूध में दालचीनी का पाउडर मिलाकर पी सकते हैं। इससे आपको गैस, कब्ज और पेट से संबंधित अन्य परेशानियों से राहत मिलेगी और आपको बहुत अच्छा फील होगा। अगर आपको दर्द की समस्या है शरीर में कहीं पर भी, जैसे दांतों का दर्द, हड्डियों का दर्द, पेट का दर्द, तो दालचीनी बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकती है। दांतों का अगर दर्द हो तो दालचीनी को चबा चबा कर खाएं या दालचीनी के पानी से आप कुल्ले कर सकते हैं। पेट दर्द हो तो दालचीनी की चाय या दूध के साथ दालचीनी का सेवन कर सकते हैं। जोड़ों का दर्द हो तो दालचीनी का तेल आप नारियल या सरसों के तेल के साथ गर्म करके लगा सकते हैं। तो अब दालचीनी के बहुत सारे फ़ायदे हैं। त्वचा के लिए भी इसका बहुत फ़ायदा है। त्वचा हमेशा चमकदार और त्वचा की नमी को बरकरार रखता है ये और खूबसूरती बढ़ाता है। इसके अलावा आप जो यूज़ करते हैं बाज़ार में किसी भी प्रकार की जो क्रीम्स आती हैं वो आपके लिए उतना फ़ायदा नहीं करती जितना आपको दालचीनी के उपयोग से हो सकता है। अगर आपके चेहरे पर मुहासे हैं, दाग धब्बे हैं तो आपको दालचीनी का उपयोग ज़रूर करना चाहिए। धूल मिट्टी, प्रदूषण, बदलता हुआ मौसम या गलत खान पान के कारण हमारे चेहरे पर मुहासे या पिंपल्स हो जाते हैं। कई बार पिंपल्स चेहरे पर अपना दाग छोड़ देते हैं और तब आफत आ जाती है। जब हमें कहीं बाहर जाना हो तो हमारा चेहरा अच्छा नहीं लगता। दालचीनी जैसा सामान्य घरेलू मसाला आपको ये परेशानी दूर कर सकता है। दालचीनी में एंटी माइक्रोबियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण आपके पिंपल्स को और दाग धब्बों को दूर करने का कार्य करते हैं। इसके अलावा दालचीनी और शहद का मिश्रण पिंपल वाले बैक्टीरिया को मार देता है।
आपको आगे हम बताते हैं, होठों को अगर आपको आकर्षक दिखाना है तो भी आप दालचीनी का उपयोग कर सकते हैं। होठों का आकर्षक दिखना विशेषकर महिलाओं के लिए बहुत ही ज़रूरी है। कई महिलाएँ चाहती हैं कि उनके जो होठ हैं वो कुछ फिल्म अभिनेत्री जैसे दिखें। दालचीनी ऐसा ही एक घरेलू मसाला है जिससे आपके होठ जो है आकर्षक दिखते हैं। इसके लिए दालचीनी की तीन से चार छोटी छड़ियाँ लें, एक कप जैतून का तेल ले लीजिए, एक छोटी शीशी या जार ले लीजिए। जार में दालचीनी की छड़ियों को डालें और इसमें जैतून का तेल मिला लें। इतना तेल डालें कि दालचीनी उसमें अच्छे से भीग जाए। अब इस मिश्रण को एक से दो हफ्ते तक ढक्कन बंद करके ऐसे ही छोड़ दें। जब इसके रंग में बदलाव नज़र आने लगे तो समझ जाएं कि दालचीनी के गुण तेल में आने लगे हैं और इसका इस्तेमाल आप अब कर सकते हैं। अगर आपकी त्वचा में रूखेपन की समस्या है तो आप दालचीनी का उपयोग कर सकते हैं। आप पिसी हुई दालचीनी का पाउडर ले लीजिए, नमक ले लीजिए, जैतून का तेल ले लीजिए और बादाम का तेल लीजिए, साथ में आप शहद भी लीजिए। दालचीनी, नमक, जैतून का तेल, बादाम का तेल और शहद को मिलाकर एक स्क्रब तैयार कर लें और इसे हफ्ते में एक या दो बार लगाएं। लेकिन आपको ध्यान रखना है, ये स्क्रब लगाने के बाद आपको जलन या खुजली महसूस हो तो आप तुरंत इसे धो लें। इसे परखने के लिए आप पहले इसे पेस्ट को, इस पेस्ट को अपने हाथ पर लगाकर पता कर सकते हैं। दालचीनी हमारी त्वचा के जो रंगत है उसको भी निखारती है, तो चेहरे की रंगत को ये ज़रूर निखारता है। अगर आपका चेहरा, अगर आपकी त्वचा ख़राब पड़ने लग जाती है प्रदूषण की वजह से, धूप की वजह से, तो आप दालचीनी का फेस पैक लगा सकते हैं। इसके लिए आपको एक चम्मच दालचीनी पाउडर चाहिएगा, दो चम्मच दही, एक छोटा केला और आधा नींबू का रस चाहिए। दालचीनी पाउडर, दही, केला और नींबू का रस मिलाकर एक गाढ़ा पेस्ट तैयार कर लीजिए। इसको 10 से 15 मिनट के लिए आप चेहरे पर लगाएं और छोड़ दीजिए। उसके बाद आपको अपना चेहरा धो लेना है। अगर आप हमेशा अपने चेहरे को जवान दिखाना चाहते हैं तो आप दालचीनी का उपयोग करिए। इसके अलावा इसके अलावा बहुत सारे और भी फ़ायदे हैं। त्वचा में संक्रमण हो, घाव हो तो उसके लिए भी दालचीनी बहुत अच्छा फ़ायदा करती है। इसके अलावा दालचीनी बालों के लिए भी बहुत ही अच्छा फ़ायदा हमें पहुंचाती है। तो इस वीडियो में हमने यहाँ पे बात की है, आपको दालचीनी से होने वाले फ़ायदों के बारे में बताया है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में इस वीडियो को शेयर भी करें और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।